सबको मेरी राम राम। आज मैं एक कहानी लेकर आई हूँ जो दो गिलहरियों की कहानी है। वो दोनों गिलहरी एक बहुत बड़े गाँव में एक जंगल था। जंगल बहुत घना था। जंगल के बीच में से एक नदी बहती थी। नदी के दोनों साइड बहुत घने वृक्ष थे और सब फलों के थे तो उस पर तोता, मैना, स्पैरो, गिलहरी इस तरह के पक्षी रहते थे जो फलों के प्रेमी थे। उन्हीं पेड़ों पर चटरो और मटरो नाम की दो गिलहरियाँ रहती थी। एक दिन क्या हुआ, वो दोनों गिलहरियाँ खेल रही थी। खेलते खेलते एक गिलहरी नदी पार करके दूसरी तरफ़ चली गई। अब शाम हो गई, उसको अपने घर लौटना था, मतलब चटरो को मटरो के पास जाना था। उसने सोचा अब मैं अपने घर जाती हूँ, लेकिन वो अभी पेड़ पर बैठी ही थी, उसकी नज़र पड़ी कि नदी में तो एक बहुत बड़ा मगरमच्छ, क्रोकोडाइल, बिल्कुल उसी जगह बैठा है और वो इस इंतज़ार में है कि पक्षी इधर से उधर जाए, कोई छोटा एनिमल इधर से उधर जाए तो मैं उसको दबोच लूँ और खा जाऊँ। अब वो मगरमच्छ या क्रोकोडाइल पक्षियों और पशुओं के इंतज़ार में वहीं वहीं तैर रहा है, वहीं वहीं तैर रहा है, नदी के इधर इस पेड़ से इस पेड़। चटरो मटरो ने सोचा अब हम कैसे मिल पाएँगे। चटरो सोचने लगी कि अगर मैं मटरो के पास नहीं गई वहां तो मेरे मम्मी पापा भी हैं, बहुत परेशान हो गई। लेकिन हमेशा दोस्तों परेशानी में अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए। चटरो ने पेशेंस रखा, ठंडे दिमाग से सोचा और इधर उधर ऐसे नज़र दौड़ाई तो उसको एक रस्सी पड़ी हुई दिख गई। चटरो ने वो रस्सी उठाई और उसमें एक अखरोट बांधा और मटरों को आवाज़ लगा के मटरों की तरफ वो रस्सी ऐसे करके फेंक दी, मतलब नदी के दूसरे साइड। मटरों ने वो रस्सी पकड़ ली। दोनों ने आपस में बात की कि इसको पेड़ पर बांध दो। मटरों ने उस साइड पेड़ पर बांध दी और चटरों ने इस साइड पेड़ पर बांध दी। अब रस्सी पानी से काफी ऊंची हो गई। तो चटरों ने क्या किया, एक रुमाल, रुमाल तो नहीं बोलेंगे क्योंकि जंगल में रुमाल कहाँ से आएगा, तो कोई एक छोटी टहनी या पत्ता कुछ ऐसी चीज ली, उसको ऐसे पकड़ा और और लटक के, जैसे अपन देखते हैं ना खतरों के खिलाड़ी में, इसी तरह से वो फिसलते हुए उस साइड चली गई। मगरमच्छ नीचे ऐसे आ मुंह बाके देखता रह गया कि अभी ये गिरेगी मैं पकड़ूंगा, ये गिरेगी मैं पकड़ूंगा। लेकिन बहुत सावधानी से उस गिलहरी ने, चटरों ने ये काम किया कि वो आराम से अपनी फैमिली के पास ऐसे फिसलते हुए चली गई। ठीक है, वो अपने घर पहुंच गई राजी खुशी, उसका शिकार नहीं हो पाया। अब आप बच्चों ये बताओ, या ये कहानी बच्चों के लिए नहीं सबके लिए है, अब आप ये बताइए कि इस कहानी से आपने क्या सीखा।
इस कहानी से हमने सीखा कि परेशानी में हमें अपना पेशेंस नहीं खोना चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए हम छोटे हैं कि हम बड़े हैं कि हम कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे। बस हमेशा अपने आप को दिल से मज़बूत बनाकर ये सोचना चाहिए, अब ये परेशानी आई है तो हमें इससे बाहर निकलना ही है। और अगर आप धैर्य रखेंगे ना तो आप ज़रूर से ही उस मुसीबत से पार हो जाएँगे। ठीक है? अगर आपको मेरी ये कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग ये कहानी सुनिए और मेरे चैनल Alkakriti creations को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मुझे आपके वोट्स सब्सक्राइब्स की ज़रूरत है। कहानी को शेयर कीजिए जिससे और बच्चे या बड़े सब लोग सीख सकें। मैं इसी तरह से और प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी मोटिवेशनल कहानियाँ लेकर आप लोगों के पास आती रहूँगी। Thank you.